नमस्कार जनता के लिए जनता की अवाद जनता समचार में आपका स्वागत है आईए देखते हैं आज की कुछ खास खबर राज्य में होने वाले त्रीस्त्री पंचाय चुनाव को लेकर आरक्षन प्रक्रिया को लेकर प्रदेश भर में लगाए गई याजिकाओं पर गुरुबार 9 देसंबर को एक साथ सुनवाई हुई चीफ जस्टिस रवी मलिमट और जस्टिस विजई कुमार शुकला की डवल बेंच ने चुनाव पर रोक लगाने से मना कर दिया कोट ने कहा कि ग्वालियर खंडपीट ने स्टे देने से पहले ही मना कर दिया था तो बेंच बदलने से क्या होगा याचिका करता की ओर से पैरवी कर रहे वरिष्ट अधिवक्ता एवं राज्य सभाप सांसद वेवेक तन खाने सुप्रीम कोट में प्रक्रन ले जाने की बात कही हाई कोट में याचिका के जरिये जिला जन्पत और ग्राम पंचाय चुनाओं में आरक्षन के लिए राजसरकार द्वारा जारी अधिसूचनाबा मनमाने प्रावधानों को चुनाओती देते हुए स्टे लगाने की मांग की गई मुखने आधिश रवी मलिमत वाज जस्टेस विजय कुमार शुकला की युगल पीट ने पिछले सोमवार को ही 9 नवंबर को अन्य याचिकाओं के साथ इस मामले की सुनवाई की व्यवस्थात दी थी इस मामले में पूर्व ने अलग अलग याचिकाओं पर सुनवाई के बाद पंचायत इवं ग्रामिड विकास विभाग के प्रमुक सचिप पंचायत राज संचाल नाले के आयुक्त सह संचालक सहीत अन्य को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया था दरसल पंचायत चुनाव को लेकर गालियार इंदौर और जवलपूर में अलग-अलग याचिकाओं लगाए गई थी सभी याचिकाओं में आरक्छन की प्रक्रिया को चुनौती दी गई थी इस कारण चीफ जस्टीस रभी मलीमत और जस्टीस विजेक कुमार शुकला की य आप तक की खास खबर और खास खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन की बटन को दबाना न भूले आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें